नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरे खाल से बिलकुल अच्छे होंगे मैं वोपांडे आपका गाईज आपका दोस्त मैं लेके आया हूँ आपके लिए वर्ड जियोग्रफी का रिवीजन क्लास और ये क्लास ऐसी क्लास होगी जिसमें शुरू से लेके अंत तक लगवग हर टॉपिक से आप परिचित हो जाएंगे और इस क्लास को देखने के बाद में जोगरफी में जो भी क्वेस्टन आपसे पूछे जाते हैं उसमें आपका डर निकल जाएगा और ये जो क्वेस्टन से इसमें कुछ पूछे हुए प्रशन आपको मिलेंगे, कुछ नए प्रशन मिलेंगे, मकसद है तयारी तो उसको हम करने की कोसिस करेंगे, आप लोग उत्तर देते चलेंगे और पहले फटा-फट इसको आप सेयर कर दीजे लोगों तक, कुछ दिर वीडियो देख लीजे, जब पसंद आया तब लाइक कीजे और अगर अच्छा लगे, और लगे कि किसी अन्यव्यक्ति के लिए उप्योगी है, तभी सेयर कीजे पहला प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, और इसका उत्तर दीजे मानों ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा, 150 प्रशन इसमें हमको देखने है एक चीज में आपको बताना चाहता हूँ, 150 प्रशनों की ये जो सिंखला है ये ऐसे रिवाइज हो जाएगी, तो आप में जो confidence आएगा, जो आपकी तयारी होगी उसकी तो आप समझ लीजिए कि examination hall में जब आप बैठेंगे, तब value जान पाएंगे तो पहला प्रशनी ही यही है कि मानों ने चंद्रमा पर कदम कब रखा, चर्चा में ये बना रहता है बार बार और ये जोगरफी में मुझे लगा कि पूछा जा सकता है, फिर से repeat किया जा सकता है तो ये कदम रखा था, कब रखा था, यही आपको बताना है और ये कदम मानों ने रखा था, 1979 में डी आप्सन इस प्रशन का विल्कुल सही है, फोई थोड़ी व्याख्या करेंगे 20 जुलाई का ये दिन था, 1969 में, 69 का मतलब 69 होता है और हिंदी दिवस की आप लोगों को बहुत-बहुत सुप कामना है अज सुबे से एक मैसेच चल रहा है, जिनको 69, 89 और इन सब में अंतर पता है और सही से उसको जानते हैं, उनको हिंदी दिवस की बदाई और वाकी सबको, Happy Hindi Day तो वास्तों में ये आपको जानना चाहिए 20 जुलाई का ये दिन था, 20 जुलाई 1969 को मानों ने कदम रखा था Apollo 11 मिसन भेजा गया था तीन या अंतरिच यातरी इसमें गये थे दो का नाम आप लोग जानते हैं Edwin Eldrin का नाम और नील आमिश्टांग का नाम और तीसरा थे Michael Collins Michael Collins का नाम भी आपको जानना चाहिए Michael Collins भी उसमें थे लेकिन कदम जो रखा था वो आमिश्टांग और Edwin Eldrin ने रखा था यह वही जो अब मिसन गया था तो उसका नित्रत तो कर रहे थे अंदर बैठे हुए थे बाहर कदम इनों ने नहीं रखा था Michael Collins सूर की परिकर्मा में कौन सा ग्रह सरवाधिक समय लेता है बहुत बढ़ी हाँ बेसिक सा प्रश्ण है वरून जो ग्रह है वरून को आप सबसे बाहरी ग्रह कहेंगे क्योंकि यम है नहीं, प्लेटो है नहीं तो Neptune जिसको आप कहते हैं वरून ग्रह जिसको कहते हैं वो सबसे बाहरी ग्रह है इधर Neptune भी आता है, वरून भी आशकता है वरूना लिखा जाएगा इसको या Neptune, तो ये सबसे बाहरी ग्रह है और ये सबसे ज़्यादा समय लेता है सबसे ज़्यादा समय यही लेता है और पहले Pluto हुआ करता था 2006 में Pluto को निकाल दिया गया था बुद्ध सबसे नज़्दी की ग्रह सबसे कम समय हो लेता है दूरी के हिसाब से यह निर्धारित होता है सूरी के कितनी दूर पर यह इस्तित है अगला जो प्रशन है जब दिन और रात की अवदी बराबर होती है तो सूरी की किरने सीधी पढ़ती है कहां पर पढ़ती है तो दिन रात की अवदी बराबर होती है तो आप समझ जाएए कि आपका जो एक्वैटर है जो आपकी भूमद रेखा है इस पर सूरी की किरने सीधी बिलकुल पढ़ रही है और तभी दिन और रात बराबर होता है, इसकी अवधी बराबर होती है और ये भूमद रेखा, अभी option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा दो तितियां याद रखिएगा, एक है 21 मार्च की तिति और दूसरी है 23 सेप्टेंबर की तिति जबकि भूमद रेखा या विस्वत रेखा पर सुरे लंबवत चमकता है और प्रित्वी की दोनों गुलार्धों में इस दिन दिन और रात बराबर होते हैं 12 गंटे का दिन और 12 गंटे की रात इवनिंग इस्टार किसे कहते हैं? ये कहने को डेर सो question है लेकिन तैयारी आपकी हर हाल में हजार question की हो जाएगी देख लीजिएगा इवनिंग इस्टार किसे कहते हैं? इवनिंग इस्टार कहते हैं सुक्र को और सुक्र को और क्या क्या कहते हैं? सुबै का तारा, भोर का तारा, साइंकाल का तारा, लाल गरह ये सब नाम इसके हैं ब्रैस्पत के बारे में अगर बात की जाए ब्रैस्पत जो है सबसे बड़ा ग्रह है सबसे बड़ा अगर छल्ले वाले ग्रहों की बात की जाए तो सली जो है ये छल्लों से यूटिब रहे बसवन में आगई मंगल के बारे में आप मतलब बर्का जानते हैं अगला जो प्रश्न है निम्लिकित में से कौन सी खगुली वस्तों नहीं है पलसर, भंगुर तारा, क्रिश्नमाश्टर, क्वासर पुछा हुआ प्रश्न यहाँ पर देखिए एक दिया हुआ है क्रिश्नमाश्टर, क्रिश्न विवर या ब्लैक होल, ये क्या है खगुली वस्तों है कि नहीं है बताविएगा क्वासर एक तारा का स्रूत आप कह सकते हैं चार से दस अरब प्रकास वर्श्दूरिस्तित है ये प्रकास उसरजित करता है इससे आने वाली रेडियो तरंगों से इसकी जानकारी प्राथ होती है पलसर भी एक खगुली वस्तों नहीं है इसका C option correct हो जाएगा ये खगुली वस्तों नहीं है बाकी सब है किसमें सबसे पहले बताया था कि प्रिथभी गोलाकार है प्रिथभी जो है पहले ऐसा नहीं पता था मतलब क्या है कैसे है तो सुरू से विचार जब देने सुरू हुए लोगों ने दिये विचार तो एक युरानी दार्सनीक हुआ करते थे अरस्तू अरस्तू ने बताया था आन दा हैवेंस इनकी पुस्तक थी ये इनकी पुस्तक थी और आन दा हैवेंस में इन्होंने कहा था कि प्रिथभी गोलाकार है प्रिथभी को इन्होंने गोल बताया था फिर टालमी और इस्टोबो पहली बार दूसरी सताब्दी में और कापर निकस पंदरवी सताब्दी में हुए और उन्होंने भी इसके बारे में बताया प्रिथवी के बारे में रिसर्च और यह सब अध्यन किया लेकिन अरस्तू के बारे में ध्यान अकना इन्होंने बोलाकार बताया था सौरिमेंडल में छोट ग्रह या ऐस्ट्राइड छोटे खगुलिये पिंड है वो किन ग्रहों के मद्ध पाये जाते हैं आप जब सूरिय से शुरू करेंगे तो यह आपका सूरज हो गया सूरिय सन फिर बुद्ध सुक्र प्रितवी मंगल ब्रेस्पत सन अरून वरून यह ग्रह है तो बुद्ध सुक्र प्रितवी फिर मंगल मंगल और ब्रेस्पत की बीच में यहां पर आपके छुद्रग्रह पा जाती है और सौरमेंडल में आप देखेंगे तो इन्हीं दो ग्रहों के बीच में आपको मिलेगी यह इंके बारे में कई बार यह पूछा गया है बी ऑप्सनिस का मिलकुल करेक्ट है चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात सुन सकते हैं यह नहीं सुन सकते नहीं सुन सकते हैं चंद्रमा पर आप जाएंगे तो वहां आपस में आप बात करेंगे तो एक दूसरे को सुनाई नहीं देगा और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बात एक जगे से दूसरी जगे जाने के लिए कुछ माध्यम चाहिए और माध्यम वाइवंडल के तौर पर ह तो यहां पर वाइवंडल है नहीं पर दूसरे की बात सुन लेते हैं चंद्रमा पर यह सभाव नहीं हो पाता है और एक माध्यम की जरूरत होती है माध्यम मिलता ही नहीं तो चंद्रमा पर कभी जाईएगा चांद के पार चलें अपने चहते के साथ तो देखेगा उनसे ब मनाया जाता है तो विस्तु प्रिथवी दिवस जो है यह हर वर्स मनाया जाता है 22 अप्रायल को बहुत बढ़िया प्रश्ण है प्रियावरण समनच्छन के लिए यह आयोजित किया जाता है कि प्रियावरण समनच्छन के प्रति लोगों को जागरुप किया जा सके और विस restore our earth current कब ये question आपका तयार हो गया restore our earth ये इसकी theme है इस बार की important है सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है ये आपसे पूछा जाए तो इसमें कई बार लोग confused होते हैं कि छोटा ग्रह क्या प्लोटो को मार देंगे प्लोटो तो आप रहा भी नहीं तो आप इसको कह देंगे या बुद्ध को मारेंगे क्या करेंगे तो सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह प्लोटो ही है इसमें कोई दोराय नहीं है और इतना छोटा है कि इसको ग्रह की स्रेनी से अब हटा दिया गया है अब यहां पर एक प्रश्ण और बनता है कि अगर अब प्रश्ण ये पूछा जाएगा तो क्या प्लोटो को दिया जाएगा अब ये नहीं प्रुछा जाएगा एक बार ये प्रश्ण किसी ने मुझे भेजा था परस्नली वाटसेप किया था तो मैंने उनको बताया था लेकिन अगर अब पूछा जाए तो क्या होगा अब पूछा जाए तो प्लोटोप होगा या नहीं होगा तो अब जो दिया जाएगा उसमें से आप तिक करेंगे ग्रोहों का आप एक तो स्टूरी से दूरी का करम देख लीजिए और उनका आकार का जैसे ब्रेस्वत को सबसे बड़ा हमने कहा पिर उनका एक आकार का भी एक दूरी का करम आप देखिए और दूसरा एक आकार का करम देखिए इसको तयार कर लीजिए लाश्ट समय निम्लिकित में से कौन सा रुपांत्री चट्टानों का उधारन नहीं है रुपांत्री चट्टानों का जो उधारन है वो कौन सा नहीं है आपसे पूछा जा रहा है तो इसमें ग्रेनाइट जो है एक आग्निय चट्टान होती है आग्निय चट्टान ये रुपांतरी चट्टान के शिल्णी में नहीं आती, बल्कि संगवरमर, क्वाडजाइट और स्लेट, ये सब रुपांतरी चट्टान के उधारन है, grade इसका उधारन नहीं है, grade ग्रेनाइट है क्या, तो igneous rock है, ये continuous rock है, grade जो है, the option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा आउसादी सैलों के लिए निम्रिकित में से कौन सा कथन सत्य है आउसादी सैलों के लिए आप देखें तो ये वे सैले होती हैं जिनकी सनचना ताप तथा दाप पर निर्भर करती है बिल्कुल सही बात है ये सही है क्या जिहान से पढ़िएगा आपको लंबा स्टेटमें लगता है तो सही बात है ऐसा नहीं है जिहान से पढ़िए फिर समझेए ये सैले किष्टिलिये होती है ये सैले अस्तरों में निछेफित होती है और ये इनमे से एक कोई नहीं दिया है सबसे पहले आवसादी चटान की दिसेस्ता सबसे बड़ी कौन सी आपको नजर आ रही सबसे सरवल वाली देखिए ये सैले अस्तरों में निछेफित होती है ये बात बिल्कुल सही है परतदार चटाने या आवसादी चटाने एक ही चटाने होती है और परत बर परत इनका जमाव होता है और इसी कारण से इसमें जीओं के आवसेस भी पाये जाते है 75% इनका पूरा भूप्रिष्ट में फैलाव है जितने भी सैले हैं उनमें से 75% और ये अस्तरों में निछेफित होती है लेकिन ये सैले रवेदार नहीं होती क्रिष्ट दिया नहीं होती ताप और दाप पर इनकी सनचना निर्भन नहीं करती परत दर परत ऐसे जमी रहती है तो C option इसका विलकुल करेक्ट हो जाएगा ठीक है? ऐसे हरवड़ी में गरवड़ी नहीं करना है cismo meter मापता है क्या मापता है? हरदय की गति को πεड़ो की उचाई को या इन में से कोई नहीं तो ये भूखम को मापता है शिसमो ग्राप भी बनाया जाता है अब हरदय गति को मैं जो जुग्यान नहीं पढ़ा रहा है लेकिन मैं आपको बता दूँ हरदय गतिकुम आपने के लिए कार्डियोग्राम का यूज किया जाता है, दूसरा पेनों की उचाई कुम आपने के लिए, ये क्रैस्कोग्राफ होता है, क्रैस्कोग्राफ ये होता है, क्रैस्कोग्राफ का उपयोग इसके लिए किया जाता है, क्रैस्कोग्राफ, और ये सिस रिक्टर पैमाने का उपयोग उत्तर दीजिए, रिक्टर पैमाने का उपयोग भुकम्प की क्या, तीब्रता मा अपने के लिए होता है, यह वर्ड याद कर दिएगा, तीब्रता कठिन प्रश्न जब बनता है, तो आपसे यह भी पूछा आता है कि तीब्रता किस से ना पी ज जाती है तो एक तो रिक्टरी स्केल होता है और एक स्केल और होता है एक होता है मरकेली स्केल इसको भी ध्यान रखिएगा जो रिक्टरी स्केल है भूकम्ब की तीबरता विमुक्त उर्जा की सूचक होती है और भूकम्ब जो तरंगे निकलती है भूकम्ब ये उनकी तीबरत से जो तबाही होती है हम अजिते हैं कि कितनी तबाही होगी बाँ समझ रहे हैं तो इसी के आधार पर हम अनुमाल लगा लेते हैं कि कितनी तबर्ता का भूकम्ब है तो क्या हो सकता है अब जो भूकम्ब यंद्र होता है वो 10 गुणे आयाम को और 32 गुनी उर्जा को दिखाता है तो कभी आपसे आयाम पूछा जाए मैंने यहाँ पे डिसकस करने के लिए इसको रखा है आयाम पूछा जाए तो एक स्केल अगर बढ़ेगा जैसे 5-6 हुआ तो 5-6 जो है यह 10 गुना होगा अगर यह 20 है तो यह 200 एक इसजांपल में दे रहा हूँ 6-7 में जाएगा तो 200 का यह 10 गुना 2000 हो जाएगा आयाम 10 गुना हर इस टिप पे और जो उर्जा बढ़ेगी उर्जा 32 गुना बढ़ जाती है एक इस टिप पे 32 गुना तो इस तरीके से आप इसको प्राइमरी एक सेकेंडरी और एक लॉंगिट्यूडनल तीन वेप्स होती है प्राइमरी वेप्स को प्रात्मिक तरंग को जिनको आप हिंदी में प्रात्मिक तरंग कहते हैं यह अनुदार्थ तरंग होती है और जो सेकेंडरी वेप्स होती है यह अनुप्रस्त तरंगे होती है ठीक है, secondary waves होती है और जो तीसरी L waves है यह surface wave होती है long waves होती है और तबाही यही वाली waves मचाती है और इनकी जो खोश कीती यह love, love तरंगों के नाम से भी इसको जाना जाता है love waves, HD love ने इसको खोजा था तो इसको love wave, love wave love अब यह करती नहीं है यह तो तबाही मचाती है कई ऐसा कर देती है कि कई पीडियां बरबाद हो जाती है लेकिन इनको love waves इसलिए कहा जाता है क्योंकि love ने इनको खोजा था धरातल तक यह सीमित रहती है खोज, तरल, तथा, गैस, तीनों माध्यम से गुजरती है और सबसे अधा तबाही क्योंकि धरातल पर है तो यही मचाती है तो PSL यह तीन प्रकार की तरंगे सुचिफा सिकन को सुमिलित करना है माउंड किनाबालू अर्जबूर, अलबूर्ज, अकांगागुवा, और किडि मनजारो बताए, फटा-फट सुमिलित करिए देखता हूं कौम उत्तर सबसे पहले देता है माउंड किनाबालू माउंड किनाबालू जो है यह मलेशिया में है मलेशिया, इधार टू लिख लीजिये अलबूर्ज जो है, यह इरान में है होर लिख लीजिये अकांगागुवा, यह क्या है तंजानिया में है, थ्री लिख लीजिये और ऐसा क्या होगा अकांगागुवा कहां तंजानिया में हो जाएगा अर्जंटीना में हो जाएगा, वन लिख लिजे, और किलिवंजारों यह तंजानिया में है, D का 3, तो 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, यह देखे, D option इसका विलकुल correct हो जाएगा, बासरन जा गई, D option, इसको ऐसे सुमलित कर लिया कीजिए, अब इनकी location कभी भी इन सब को repeat किया जा सकता ह अलग से भी आपसे पूछी जा सकते हैं एक-एक प्रश्णबनाके, जॉला मुखी से सबसे अधीक कौन सी गैस निकलती है, जॉला मुखी से, जॉला मुखी में यह बहुता बियसे हैं, इसका बिलकुल correct है, निम्रिकित में से सबसे चोटा महाधीव कौन सा है, अब भारत म विस्ट में पूरे वर्ड में आप देखेंगे तो महादीपों की जो संख्या है वो कित्ती माली जाती है विस्ट में साथ महादीप आपके है एसिया जो है वो छेत्रफल में सबसे बड़ा है यह बीग बरदर है एसिया चेथल में सबसे बड़ा है एसिया के बाद में अफरीका आता है एसिया, अब एसिया के बाद में अफरीका उसके बाद में नार्थ अमेरिका फिर साउथ अमेरिका और उसके बाद में आता है अंटार कटिका याद करईए सी समय, uhantarkadika आता है, अantarkadika के बाद में Europe आता है, Europe के बाद में Australia आता है, और Australia से छोटा है इसमें फिर कोई नहीं है, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, तो सभ्से छोटा ये Australia ही है, Australia नहीं दिया रहेगा तो Europe हो जाएगा, अब इसमें से सबसे बड़ा प देशों की संख्या अधिक्तम है, एक प्रश्ण के भी, इंटर्व्यू में एक बार ये प्रश्ण पूछा गया, तीदे, और कहा गया कि बताईए, किसमें सबसे ज़्यादा महादीफ है, कौन से देश में, कई बार गरवड़ा जाता है, कई बार, कीजे जो है, याद नहीं आती है, बास्वन में आ गई, तो सबसे ज़्यादा देश, ये अफ्रीका में है, अब जिसे अफ्रीका में देशों की जो संख्या है, वो चववन है, यूरोप में देशों की संख्या 51 है, एसिया में देशों की संख्या आप देखेंगे तो 50 है, और 10 अमरीका में तो 12 ही तो इस तरीके से 54 के साथ में अफरीका सबसे ज़्यादा देशों वाला महधियूफ है निम्रिकित परबतों में से कौन सयुक्त राज अमरिका में अवस्थित नहीं है इस पे ध्यान दिया कीजिए कि है कि नहीं है क्या पूछा जा रहा है ब्लैक फॉरेश्ट ग्रीन परबत रेट परबत वाइट परबत तो ब्लैक फॉरेश्ट परबत के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये योरोप में है और योरोप में भी आपसे पूछ लिया जाए कि ये कहां है तो ये जर्मनी में आपको मिलेगा कहां मिलेगा ये मिलेगा आपको जर्मनी में तो ए ऐसे देश में अवस्तित है आस्टेलिया में ही अवस्तित है great artisan exists in personally जिसमें ग्रेट लगा होता है great वाली चीजें आप ऐसे लेके चले जाते हैं कई बार ऐसा great करी चीजें वहां पर मिलेंगे लेकिन Great Artisan basin great Dividing Parvatt ुर्ब्द माला जो है तो यह सब आपको यहां मिल जाएंगी, कहाँ पर, ये आश्टेलिया में, और आश्टेलिया में जो ये इस्तित है, ऐसे ये ब्रहत्तम जलवेसिन भी है, ये ध्यान लखियेगा, ब्रहत्तम जलवेसिन है, विश्ट की ब्रहत्तम जलवेसिन में इसको गिना जाता है, B option इसका correct है, संसार की छट किसे क पामीर पठार द्वारा हिन धारित की जाती है और यहां से कई परवत आपको दिख जाएंगे यह कई परवतों का यहां पर मिला हुआ आपको यह नजर आएंगे कई परवत तो यह कई परवतों का मिलन दिंदू भी आप इसको कह सकते हैं समीर का पठार संसार की इच्छत इसको कहते हैं अब इसमें कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए तिबबत पठार मत मारिए गया क्वेस्टन बड़ा सरल है लेकिन अगर तिबबत दे दिया गया तो कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं सरल प्रषन जिनके सखी होते हैं सटा źि होते हैं कठिन तो सदे गलत होते हैं यह इसका बिल्कुर करेक्ट हैं जवाला मुखी का לावा निर्मित हैं, जोळा मुखी का लावा जब ठंडा हुआ तो इसका निर्मार हुआ और आपसे पुछा जाता है जैसे आपसे पूछ लेज़ा बलैक फारेश्ट, बलैक फारेश्ट मैंने अभी बताया था जर्मनी में, इसको भी याद कर लिजे, ब्लेक फारिष्ट, आपसे जैसे संयुक्तरा एक राकी पूछा जाता है तो राकी जो पूछा जाता है ये संयुक्तरा आज अमरीका में है ये भी धियान रखियेगा दच्णी आल्फ वरवत माला है कहां पर इस्तित है एक आल्फ तो आपको कहां पर मिलेंगे एक आल्फ कहां मिलेंगे दच्णी आल्फ वरवत वरवत बताया दे रहा हूँ आप जब जाएंगे न्यूजी लाइन तो न्यूजी लाइन में देखेंगे मैट में चले जाएए बाद में भूमने टैनल ले जाएएगा तो न्यूजी लैंड के दच्छिण में आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको आल्फ वर्वत मालाओ की इस्तिती नजर आएगी ठीक है और ये वैसे आल्फ वर्वत कहां मिलते हैं इसका नाम इन्होंने क्या कर दिया इसका नाम इन्होंने दच्छिण आल्फ कर दिया अगरेज भी लगका जूनियर, सीनियर, साउट, नार इन सब पर भी नाम रख देते थे तो दच्छिण आल्फ इन्होंने ये नाम रख दिया न्यूजी लैंड में निम लिखित में से किसे परवतों का सागर कहा जाता है परवतों का सागर किसे कहा जाता है तो बिटिस कोलंबिया जो है B option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा इसको परवतों का सागर कहा जाता है पासवज में आ गई C आप mountains कहा जाता है बिटिस कॉलंबिया कनाडा का एक प्रांत है कनाडा के प्रसान्थ महा सागर से लगते पच्च्मी तब पर इसकी इसकती आपको मिलेगी और कनाडा का तीसरा सबसे बड़ा प्रांत भी है ये बिटिस कॉलंबिया और इसको परवतों का सागर कहा जाता है बहुत important question है में आके बढोंगा ही नहीं तो छो घास के मैदाइन काफ्क है कमेंट करके आपको बताना होगा, मैं नहीं बताऊंगा, इसमें आप देखेंगे तो इसकी इस्तिती आपको कहा कहा मिलेगी, इसकी इस्तिती आपको मिल जाएगी, हर जगह पे, ब्राजील, और अर्गवे, अर्जेंटीना, हर जगह ये फैले मिल जाएगे, और अर्गवे औ पूरुभी अफरीका, खास करके East Africa में आप देखेंगे, तो सवाना घास के मैदान आपको मिलेंगे, इसके अलावा आप देखेंगे तो गाजील में भी आपको ये मिल जाएंगे, भारत के South हिसे में आप जाएंगे, South India में, South India में भी आपको ये मिल जाएंगे, इस वरकार की बड़ा मरुस्थल कौन सा है, दच्छिण Asia का, ये ध्यान दिया कीजिए, कि पूछा क्या जा रहा है, तो जो थार मरुस्थल है, Great Indian Desert के नाम से इसको जाना जाता है, दच्छिण Asia का सबसे बड़ा मरुस्थल है, केवल इंडिया में नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, इंड पाकिस्तान के आप देखेंगे, तो पंजाब प्रांथ पाकिस्तान का भी इसमें आ जाएगा, पंजाब का सिद्ध का प्रांथ जो है, वो हिस्सा इसमें आ जाएगा, तो ये D option इसका, बिल्कुल correct हो जाएगा, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल अगर आपसे पूछ लिय जाएगा, अब इसलिए दोनों प्रश्ण मैंने रखे, अब यहाँ पर भी आपको सहारा दे देता, यहाँ पर भी, तो आपको दच्चिन Asia पढ़ना चाहिए ध्यान से, और संसार जब पूछा जाएगा, तो आप टिक करिए सहारा को, C option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा, उत अब यह आप कह सकते हैं कि अपरिका में इसस्क मरवस्थल है, और लगबग 35 बर्ग मील में यह फैला हुआ है, आप सहरिया नहीं पूछा जाएगा, संचार उपग्रे वाय मंडल में किस अस्तर में अवस्तित किया जाते हैं, बहिर मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल, छोब इन सब का उपयोग संभव हो पाता है, C-Option इसका विलकुल करेक्ट हो जाएगा, सूरस से निकलने वाली बिनासकारी रेडियेशन से निम्ने में से कौन जीवन की सुरच्छा करता है, मतब सूरस से जो बिनासकारी रेडियेशन निकलता है, उसको उससे कौन हमारी रच्छ पर आपको यह मिल जाएगी, वाई मंडल में जो समताप मंडल है, समताप मंडल में आपको यह मिल जाएगी, ओजोन क्या होती है, O3 आकसीजन के तीन परमाणों से मिलकर बनी होती है, ओजोन जब नीचे पाई जाती है, धर्ती के पास तो इसको बैड ओजोन कहते है, बैड इतनी information, पृतिभी के धरातल से उपर की और वायू, मंडल की विभिन अस्तरों का सही अनकुरम आपको बताना है, आप ऐसे जाएंगे, ये, तो सबसे नीचे जो आपका पढ़ेगा, वो पढ़ेगा छोग मंडल, छोग मंडल से उपर आप बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा सम बहिर मंडल, ये क्रम है, 640 किलो मीटर से उपर जबाब चले जाएंगे, तो बहिर मंडल पाया जाएगा, यहां रखना, आयन मंडल जो है, इसकी मोटाई खुब जादा है, 80-640 किलो मीटर तक ये आयन मंडल आपको मिलेगा, तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएग चोब मंडल, संताफ मंडल, मद्य मंडल और आयन मंडल, C ओप्सन करेक्ट हो जाएगा, दारो मीटर में पारे के तल की अचानक गिरावट किसका सूचक है, इसको कभी समझा है आपने, ये तूफान का सूचक होता है, अचानक गिरावट का मतलब है कि केंडर में चक्रवात ये दसा है, और केंडर में जो वायुदाब है, जो प्रेसर है, ये लो प्रेसर का विकास हुआ, आसपास किया पेच्चा, तो तेजी से हवाएं यहाँ पर बढ़ी, जहां लो होगा, हाई से लो प्रेसर की तरफ हवाएं तेजी से बढ़ेंगी, तो ये चक्रवातिये दसा विम जाती है और चक्रवातिय दसा जब बनेगी तो तुफान आएगा समझा है कभी इसको समझ लेज़े ठीक है तो बैरोमीटर में अगर पारे किसुचकांग में गिरावट हो रही है यानि कि लो प्रेसर 10 तो हाई प्रेसर से तेजी हवा का भेना टाइफून नामक चक्रवात IT में से कौन सा छेतर अधिक प्रभावित होता है प。」 चक्रवातों की अगर बात करेंगे तो उश्टकडबंदिय चक्रवात एक कट्रवात होती हैं उश्टकडवं ry होता है वहाँ पर इसको टाइफून के नाम से जाना जाता है यह सब्द आप देखिए कैसा सब्द है टार्नेडो बहुत प्रबन उष्ट कड़बंदिये चक्रवात हैं यह कहां पर आते हैं तो टार्नेडो आप जाएंगे जब यह नार्थ अमेरिका और नार्थ अमेरिका के पर आठेखिए के वाँ नार्थ अमेरिका यह उख्या यार्थ आप जाये जाते हैं तो ऊच्ट कड़बंदों। टार्नेडो आपको आयाते मिलेंगे, यहाँ पे तो उष्ट कड़बंद का हिस्सा, फिर उपर उपोष्ट कड़बंद का हिस्सा, और यह आपको कैरिवियन सागर के छेतर में मिल जाएंगे, ए आप्सन इसका तरेक्ट हो जाएगा, सहयुक्त राज अमरिका के मद्य भागों पर चिनूख हवाओं का क्या प्रभाव पड़ता है, चिनूख जो हवाएं होती है, चिनूख गरम हवाएं होती है, होट होती है, और होट होने के कारण जो हिम होता है, जो आइस होती है, आइस को यह मेल्ट कर देती है, आइस को यह पिगला देती है, इस कारण से इनको हिम भक्षी के नाम से भी जाना जाता है हिम को खाने वाली हिम का भक्षन करने वाली तो जाड़े का तापमान इनसे क्या होता है बढ़ जाता है ए आप्षन इसका विल्कुल correct है रुदिर वर्षा कहां पर होती है बड़ा सरल प्रशन है ना इटली में इसी में से आपको प्रशन मिल जाएंगे मुझे ऐसा लग रहा है बाकि नहीं भी मिलेंगे तो यतने fact हम लोग discuss कर रहे हैं उससे प्रशन आपको मिलेंगे सहारा मर्वस्थल से आप जब भूमद इसागर की तरफ देखेंगे तो एक हवाय चलती है और रेट भरी हवा होती है इसको सिराको हवा कहते है और इस हवा में लाल रेड कलर का सैंड आ जाता है रेड कलर का बालू इसमें आ जाता है और रेड कलर का जो बालू होता है तो जब भूमद इसागर के पास ये गुजरती है तो इनको नमी मिल जाती है रंग की बारिस होती है, रुधिर की तरा, रक्त की तरा, ब्लड की तरा इनका कलर होता है, तो इसको इसी लिए रुधिर वर्सा या रक्त वर्सा कहते हैं, सरवाधिक उचाई की बादल कौन से होते हैं, तो पच्छाब अस्तरी जो बादल होते हैं, ये बहुत उचाई तक प त्रिवादल सबसे उचे, एल लिनो किस महासागर में बनता है, एल लिनो जो है, इसकी जो उत्पत्ती होती है, ये पूर्वी प्रसांत महासागर जल जब उसका तापमान बढ़ता है, और तो एल लिनो की उत्पत्ती होती है वहां से, और एल लिनो का भारत के दच्छिन पश इसके लिए जाना जाता है लेकिन उत्पत्ति इसकी प्रसांत महासागर में होती है ना कि हिंद महासागर ना भूमत सागर की तो कोई बात ही नहीं अट्लांटिक की भी कोई बात नहीं है प्रसांत महासागर में confusion हो सकता था, लेकिन ये प्रसांत महासागर में उत्पन होता है, ये option इसका विल्कुल correct हो जाएगा, है ना, और अगर अलिनो आएगा, तो अलिनो के समय भारती जो मांसून होता है वो कमजोर पर जाता है, हमारे यहां का जो मांसून है, मांसून कमजोर पर जाता है, बस वन जा गए विश्टू का सबसे ठंड़ा अस्थान कौन सा है, तो विश्टू का सबसे ठंड़ा अस्थान बर्खो यास्क माना जाता है, डी option इसका correct हो जाएगा, बर्खो यास्क जो अस्थान है, ये record 1934 का है, माइनेस 60 degree इसमें temperature जो है ये record किया गया था, यहाँ पर और अभी तक का जो record फिर से पहुँचा है वो 2010 में माइनेस 93.2 तक पहुँचा है 2013 में माइनेस 93 तक पहुँच गया लेकिन 68 degree centigrade माइनेस में अभी जो है सबसे ज़्यादा वर्खो यास्क में ही मतलब दर्ज किया गया था उसके बाद में फिर ये record गटता बढ़ता रहा है तो तभी से इसको माना जाता है कि ये सबसे ठंडा अस्थान है अगला जो प्रशन है संसार का आदरतम अस्थान कौन सा है आदरतम अस्थान जब भी आपसे पूछा जाए यानि कि सबसे ज़्यादा जहां पर ये रैन्फाल होता है humid है न तो रैन्फाल जहां पर होता है तो सबसे आदरतम हो जाएगा मासिन राम भी आपसन इसका बिलकुल correct हो जाएगा और मासिन राम है कहां comment करके बताइए ये किस state में है भारत में है इंडिया में है तो किस इंडियन state में मासिन राम है निम्रिकित देशों में किस राज देश में सर्दियों के मौसम में वर्सा होती है चीन, नार्वे, ब्राजील, नाइजीरिया तो सर्दियों के मौसम में वर्सा जो होती है वो आपकी कह देंगे पश्चिम यूरूपीय तुल्ल जलवायू से ये नारवे में वर्सा हो जाती है B option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा ठीक है और वर्सा जो होती है प्रतेक मौसम में प्रयाप्त और समान रूप से यहाँ होती है तो यहाँ पर जो वर्सा है सर्दियों में भी होती है नारवे में मुझ के कारक जो किसी छेत्र के जलवायों को निर्धारित करता है वो क्या है उचाई भी दिया है अच्छांस भी दिया है वनस्पति दिया है समुदृत से समेपता दी है अब अगर इसमें से आपको एक चुनना हो तो आप कहों सा चुनेगे अगर कोई आप पूरे ग्लोब किसी अस्थान के जलवायों को निर्धारित करना चाहते हैं ये विश्वत रेखा है ये नौर्थ पोल है ये साउथ पोल है तो आपको क्या लगेगा कि अगर इसकी इस्तिती चेंज की जाया अच्छांस रेखा की तो सबसे अदब परिवर्तन होगा अगर आप नौर्थ य पास रहेंगे तो गर्मी इसमें जो अच्छांसी इस्तिती है यही सबसे ज़्यादा निर्धारक होती है भूस अलेच्छन की परिरेखा वंधन विधी का प्रियोग कहां के लिए किया जाता है जो कंटूर बाइंडिंग है कंटूर बाइंडिंग का प्रियोग जैसे है और इसकी ढाल पर खेती की जाती है तो यहां पर भूस कटी है और जो मिटी होती है कटकट की नीचे जाती है तो परिरेखा वंधन विधी के सहारे इन ढालों पर मिटी को रोका जाता है तो पहाड़ी ढलान वाले जो छेत्र होते हैं यहां पर इस विधी का उप्यूग क में परिवर्तित होती है या मिर्दा को नुक्सान होने से सुरच्चित किया जाता है तो नुक्सान इसको हार्म से इसको प्रोटेक्ट किया जाता है इसको सनलच्चन कहते है इसको तो आप कहेंगे कि उरवर्ता बढ़ाना वायलू एड करना आपने कुछ वायलू इसमें एड कर दिया, वो अलग चीज है, नुकसान होने से सन्दचित रखा, तो ये मिर्दा सन्दचन, विभिन प्रकार की मिट्यों की जलधारण चम्ता का घटता हुआ क्रम बताना है, मिट्यों में आपसे प्रश्चन पुछा जाता है, उत्तर दीजिए इसका, सबसे ज्यादा जिसके रवे, जिसके कार सबसे महीन होंगे, सबसे ज्यादा महीन होंगे, जो की हैं मिर्दिका के, उसकी जलधारण चम्ता सबसे ज्यादा होगी, फिर गाद की, और गाद के बाद में पिर बालू की, ए आपसन इसका बिलकुल करेक्ट है, घटता हुआ करम आपसे पूछा गया थ जाते हैं, कहां पर पाया जाते हैं, तो आप जब जाएंगे सीतोष्ट कडवंदिये चेत्रों में, सीतोष्ट कडवंदिये चेत्र यह वाली जो बेल्ट है, यहां, यह वाली बेल्ट, सीतोष्ट कडवंदिये चेत्रों में जब आप जाएंगे, तो आपको मिलेंगे, कौ यह वाले ब्रिचे पाए जाएंगे, साखाय इनकी नीचे जुकी हुई पाए जाएंगी, और यह विसेस्ता आपकी संकुधारी वनों की है, और सितोष छेत्र में यह पाए जाते हैं। निम्री के देशों में किसमें कुल भागोली छेत्रफन की 70% भागवन बनाए जाने का समयधानिक प्रावधान है। भी यहाँ पर और सत्तर प्रस्त भाग यहाँ पर पूछा जा रहा है तो यह भुटान ही इसका सही उत्तर हो जाएगा विस वन छेत्र में किस एक के फैलाव की प्रस्ता सरवाधिक है तो इसमें आप देखेंगे पूरी जब बेल्ट आप देख रहे थे तो मैंने आपको बताया कि सीतोष्ट कडवंदिये जो बिच्छ हैं वो यह वाले एरियाज में यहाँ पर आपको मिलेंगे और इनी का फैला थंडी जानते हों तब भी आप कर लेंगे तो एक थंडी अगर आपको पता है क्यूराइल धारा क्यूराइल धारा जो होती है वो कोर्ड धारा होती है क्यूराइल का एक नाम और होता है आयो सियो और क्यूरो सियो दो धाराओं के नाम आपने पड़े होंगे क्यूरो सियो गर्म होती है जापान के पास चलती है और आयूश यूँ ठंडी होती है पूछा जा रहा है गर्म नहीं है तो यह ठंडी है बी आप्सन इसका बिलकुल करेक्ट हो जाएगा बाकी यह उत्री प्रसांद प्रवा अलास्का और शुश्मा धारा यह सब क्या है यह गर्म जल धार यह गर्म जंदारा नहीं है फिक है अगले प्रश्न पर चलते हैं उत्तर दीजिए महासागर में जौर भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण होते हैं जौर भाटा महासागरों में आता है तो इसके पीछे सूर्य और चंद्रमा का जो गुर्तवाकर्षण बल है अब केंद्र बल है और आपकेंद्रिये बल है इन सब का समलित प्रभाव होता है D option इसका इसका विलकुल correct हो जाएगा अजिए कि उत्पती सूर्य अब सारे केंदर से बाहर की ओर, ठीक है? तो जो ये आपके बन लगते हैं, ये भी इसमें काम करते हैं, पृतिवी का जो गोलार चंद्रमा के संब्ख परता है, वो चंद्रमा के आकर्शन के द्वारा कीच लिया जाता है, तो वो भी, तो ये गुरत्वाकर्शन, अब केंद् वारा किसमें पाई जाती है, तो पूरे 20 में सबसे जादा जो लवर्ता है, वो टर्की की लेग वान जहील में पाई जाती है, और इसकी मातरा जो है, 330, ग्राम प्र्ति 1000, ये पाई जाती है, बासमन में आ रही है, और भाकी इसमें लवर्ता और कम है, ठीक है ना? मतलब, देखेंगे जिसे आप कोई अन ने लेंगे तो वहां पर जबायागा तो मैं कभी बताऊगा लेकिन 330 यह मत भूलेगा यह 330 तो आपको याधी रखना है ए आप्सन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा next question है कौनसी महासागरिय धारा से इस 3020 है बड़िया प्रशन है यह तो ठंडी गरम पूचि जाती है एक उनकी एस्तिती पर भी प्रशन पूच लिजाती है अब यहाँ पर जो यह इस्तिती पर भी यह प्रशन पूचा गया है यहाँ पर बेंगुला ब्राजीलियन और Atlantic महासागर से संबंदित है इस्तिती से प्रश्च पूछ लिया गया South Atlantic Ocean से इनका relation है लेकिन जो पेरूबियन धारा है ये दक्षिल पूर्वी प्रसांत महासागर से संबंदित है D option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा ये इनसे भिन्द हो जाएगी तो यहाँ पर इस्तिती पे तो जब आप इसको पढ़ रहे हो तो आप कैसे तयार करेंगे एक तो ठंडी गरम देखेंगे और किस महासागर में वह वहती है है ना ये भी देखेंगे हमारे ग्रह में मृदुजल की सरवाधिक मात्रा है नदी में, जीलों में, जर्नों में महादीपयों और परवतिये हिम्नदियों में भूमदत में तो जो सुद्ध जल मिलता है कुल जल का 97 प्रसत जल तो केवल खारा जल हो जाता है 97 प्रसत खारा हो गया तीन प्रसत जो जल है ये मृत दुजल के रूप में पाया जाता है 3% में से 2.4% हिमनद और धुर्विय चेत्रों में जमा हुआ है बास्वन्यार इमादीप और परवतिय हिमनदीओं और अस्थाई धिम हैं वहाँ पर ये जमा हुआ है बहुत कम उपयोग के लिए बचता है उपर से हम लोग बरवाद भी करते हैं आप समझ सकते हैं इसमें भी आप देखेंगे तो बहुत कम हमारे पास रहता है और आप जो ये आरो आरो लगा के आप सुद्ध करना पढ़ रहा है बरवादी का ही नतीजा है डेटम रेखा क्या होती है डेटम रेखा समुद्र तल्की 36 रेखा है जिसमें उचाई तता गहराई की माप होती है उचाई और गहराई की माप होती है ये समुद्र तल्की 36 रेखा होती है इसी को डेटम रेखा कहते है ए आप्सन इसका विलकुल करेक्ट हो जाएगा याद कर लिजे पूछा हुआ प्र प्लन नदी इस पस्ट को रखने का केवल एक मक्सद है आप लूशेंट ओपन कीजिएगा लूशेंट में नदियों और उनके तटों पर इस्थित जो नगर है उनकी सूची दी है भारत की और विसु की उसको एक बार पढ़ लीजिएगा यह एक्जांपल केवल दे रहा हूं यह ऐसा पूछा जाता है यहाँ पर हैमवर्ग जो दिया हुआ है अलम नदी यह बिलकुल सही दिया है वैलग्रेट जो दिया है यह डेनियूम नदी पर है वैलग्रेट की अगर हम बात करें तो यह डेनियूम नदी पर है क्यू सहर जो है यह नीपर नदी के तट पर है और एक लिश्ट उपर केंगा तो ऊसमें आपको नदियां कहाँ से by देनीव स vosnodos अदेनीफ जो की घृती हैं नीपर नदी आपको रसिय में मिलेगी मासकों से निकलेगी का's器 चुक्षी जायाईगी यश्यार्णाएंट ? कि जो बेलग्रेट सहर है वो डेन्यूम नदी के तट पर है और ये जर्मनी से निकलती है और ये भी जाके काला सागर में गिर जाती है कौन डेन्यूम डेन्यूम कहां से निकलती है जर्मनी से और ये जाके काला सागर में गिरती है तो ये दोनों नदिया है अब यही पर अग जो है ये बाहती है चीन में, तिरसट सो किलो मीटर लंबी नदी है, ध्यान रखना, नीली नील या ब्लू नाइल बींस को कहते हैं, ये निम्निकित में से किस जील से निकलती है, आप जो जाएंगे अफरिका महादीप में, तो अफरिका कांटिनेंट में, उसके इस्ट पार् लेकविक्टोरिया वहाँ से निकलती है, ठीक है, अब ये नीली जील, sorry, यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, यहाँ पर प्रेश्ट पूछा गया है, कि लिए बीकित में से किस जील से निकलती है, तो ये ठीक है, बिलकुल सही है, तो नील नदी जो है, ये महान विक्टूरिया जील से स्वैत नदी का उद्गम होता है, यह ध्यान लखिएगा और यहाँ पर नीली नील उची जा रही है नीली नील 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 और नीली स्वैत और नीली नील यह दो नदिया मिल के और फिर क्या करती है ये नील नदी का निर्माल करती है तो इस प्रश्च का उत्तर ए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर ये मैं फिर से आपको बता रहा हूँ अगर आप से पुछा जाता स्वैट नील तो स्वैट नील जो है ये निकलती है विक्टोरिया से विक्टोरिया जील से नीली नील जो निकलती है ये लेग ताना पड़ता है ताना जील B option इसका करेक्टर है क्योंकि नीली पूछे जा रही है और दोनों मिलके नील नदी का निर्माल करती है बहुत बड़ी नदी है बहुत बड़ी और 11 देशों से होकर ये गुजरती है 11 देशों को लाप पहुचाती है ये ठीक है और उसके बाद में ये गिरती कहा है भूमद दिसागर में जाके गिर जाती है ध्यान रखना अपवाच हेत्र की दृष्ट से बिस्ट की सबसे लंबी नदी कौन सी है कौन सी नदी? नील, अमेजन, कांगो, Mississippi, Missouri सबसे बड़ी नदी यहाँ पर बड़ा और लंबा में अंतर है लेंथ की बात होती है और अपवाच हेत्र पूछा जा रहा है तो बड़ी का मतलब यह हो गया हो सकता है लंबाई कम हो लेकिन इसका आकार बड़ा है यहाँ पर पूछा जा रहा है सबसे लंबी नदी अपवाच हेत्र की दिष्ट से तो अपवाच हेत्र की दिष्ट से सबसे लंबी नदी जो है वो अमेजन रिवर है B option इसका बिल्कुल correct है जो सट सो किलो मीटर इसकी लंबाई पाई जाती है और सतर लाख वर्ग किलो मीटर इसका चेत्र फ़ल है जितने चेत्र में ये फैली है अब यहाँ पर नदी और सहर दिये हुए है जहां से वो सहर इसके तो जहां से नदियां बहती है एक और है यह राटरडाम यह राइन से हैं तो राटरडाम राइन एक थ्री पेरिश जो है यह सीन लदी B का वन बोड़ाफेश्ट जो है यह डैनीूब हो जाएगा D का C का फोर और वासिंगट्यन यह प्वेटोमाग तो यह टू हो जाएगा तीन एक चार दो 3, 1, 4 दो, C option इसका बिल्कुल तो list जब आप देख लेंगे एक दो बार Lucent से, Lucent का देखे, what geography में जो question पूछे जाते हैं वो factual कभी-कभी ऐसे सरसरी पर पर जो fact होते हैं उनी से पूछ लिए आते हैं, concept रहो जादा नहीं पूछा जा रहा है, ये तो exams जो है वुडापेष्ट और विल्ग्रेड ये तीन इस्तित हैं, Rome जो है ये इटली की राजधानी है और ये टायवर नदी पर इस्तित है किस नदी पर इस्तित है, ये river टायवर है, उस पर इस्तित है और डेनईूच को देख़े, तीन-तीन राजधानी साहर, ईरोप में ये तीन राजधानी साहर इस्पेस के लिए, अफरीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काड़ती है, मकर रेखा को, ये अफरीका की नदी है, और मकर रेखा यहां से गुजरती है, और इसको दो बार ये काड़ती है, इस नदी का नाम है, ल लिम्पोपो और अगर विश्वत रेखा तो जैरे मार दीजेगा टिक कर दीजेगा एफसन इसका बिलकुल गरेक्ट है। कांगो नदी के नाम से भी इसको जाना जाता है चाहे जैरे कही है चाहे खांगो नदी कही है। और यह जो नदी है, यह नील नदी के पचाथ अफरीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी भी है, कांगोर रीवर या रीवर जायरे, विक्टूरिया जलपरपात किस नदी से संबढ़ है, विक्टूरिया जलपरपात कहा परिस्तित है, यह अफरीका में है, South, Middle, Africa में आप देखेंगे तो आपको ये मिल जाएगा Jambia और Jimbabwe इसकी सीमा पर आपको ये मिल जाएगा और ये Jambayaji नदी से संबंदित है D option इसका correct हो जाएगा संसार का सबसे उचा जलपरपात कौन सा है सबसे उचा जो जलपरपात है ये Santo Angel है D option इसका बिलकुल correct है बिस सुका में बता रहा हो संसार का बता रहा हो भारत का अगर जलपरपात पूछा जाएगा तो कुचिकल हो जाएगा लेकिन बिस सुका अगर आपसे पूछा जा रहा है ये बहुत उचा है 979 989 मीटर उचाई है इसकी और इसका नाम है Angel जर्परपात Salt Elgin इसका पूरा नाम है और नदी अगर आपसे पूछ ली जाए तो ये है करोनी नदी नाम लग रहा है कि भारत की 36 गणवर की नदी है मुझे ऐसा लगता है तो रियो करोनी नदी रियो करोनी इसका नाम है निम्र में से किसे जीलों की वाटिका कहते है तो Finland जो है जीके का प्रश्पर ये आपसे इसका विल्कुल करेक्ट है यूरोप में Finland और इसको जीलों का वाटिका कहा जाता है अप ऐसे वैसे पुछा जाएगा तो ये Nordic देस है Nordic जो Countries है Nordic Countries के अंतरगत ये आता है और Nordic Countries में कौन-कौन से Countries आते है Nordic जो Countries है उनमें कौन-कौन से Countries आते है ये आपको पता है अब ये भी तो आपको पता होना चीए Nordic Countries का जरण नाम बताईए कुछ दो-चार नाम आप बता दीजे Denmark का नाम सुना है Norway का नाम सुना है Sweden का नाम सुना है ये जो Countries है Finland, Iceland, Sweden, Denmark ये Nordic Countries के अंतरगत सामिल किये जाते हैं ये सब छोटे-छोटे फाक्ट है जीके के फाक्ट है इसको पढ़ने से नहीं बार-बार मैट देखिए अवेर रही है तब आप इसको रख पाएंगे याद नहीं तो एक बार पढ़ेंगे भूल जाएंगे निम्डिकित में से कौन सी बिस्ट की दूसरी सबसे गहरी और सबसे लंबी जील है जीलों पर बात हम लोग कर रहे हैं बिस्ट की सबसे गहरी जील कौन सी है सबसे ज़्यादा जो आप कह सकते हैं डीपेस्ट लेक हो यहाँ पर तो दूसरी पूछी जा रही है लेकि पहली भी हमको जानना है डीपेस्ट लेक आप दा वर्ड कौन सी हो जाएगी बताइए यह सब फैट हैं और यह पूछ लिए जाते हैं तो लेक कौन सी है लेक जो बैकाल है वो सबसे गहरी जील है और दूसरे अस्थान पर लेक टंगानिका आती है कौन है लेक टंगानिका तो बैकाल सबसे गहरी हो जाएगी और दूसरी सबसे गहरी लेक टंगानिका आ जाएगी ठीक है A option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा मैं सही हूँ न? Actually, ये मुझे जितना याद आ रहा है मैं आपको बता रहा हूँ हो सकता है कभी-कभी मुझे से कुछ fact miss होते हूँ कोई ऐसी जरूरी नहीं है कि सब बिल्कुल मेरा जो ग्यान है वो मैं परिपक हूँ कभी-कभी गलतिया ऐसे हो जाती है ठीक है? तो जो सबसे गहरी है वो लेक बैकाल ही है और second largest, second गहरी ये आपकी मानी जाती है कौनसी? तंगानी का चलिए, अगले प्रशन पर हम चलते है डोवर जलसंदी जोडती है बाल्टिक सागर, बोथनिया की खाड़ी को और अगला है बिस्के की खाड़ी और इंग्लिस चैनल को इंग्लिस चैनल उत्तरी सागर को तो हमारा उत्तर मिल गया डोवर जो जलसंदी है अब इस्ट्रेट भी आप देख लीजे जो जलसंदीया दी हुई है इन सब को पलट लीजे तीन-चार घंटे लगेंगे और यह सब पूरा आपका पलट जाएगा जिनको जोगरफी से पेपर देना है वो लोग तो बिलकुल इसको पलट के ही जाएगे GS वाले भी कर सकते हैं इतना टाइम तो रहता है तो यह जो है डोवर जलसंदी यह इंग्लिश चैनल की पूरवी भाग में इस्तित है ठीक है इंग्लाइन और फ्रांस को जोडने वाली तीन जलिये रेल सुरंगे भी यहाँ पर बनाई गई है दस डिग्री चैनल प्रथक करता है अब बताईए अंडवान को निकोबार दीप से या अंडवान को मियामार से तो अंडवान को निकोबार दीप से यह option इसका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा उत्तर देते रहिए आप लोग इससे अलग कर देता है जो चैनल है कौन सी जलसयोजी यूरोप को अफरीका से प्रथक करती है यूरोप को अफरीका से ही प्रथक करती है कौन सी ये इस्ट्रेट है तो ये जिब्राल्टर है मैट में देखिए इसी समय बी आप्सन इसका बिल्कुल करेक्ट है ये अफरीका यूरोप दिन दोनों को अलग कर देती है जिब्राल्टर जलसयोजगी मलका जलसयोजग में आने जाने की सुविधाएं है हिंद महासागर से चीन सागर तक या फिर लाल सागर से भूमत सागर तक या अटलांटिक महासागर से प्रसांद महासागर ता अब सोच के बताईएगा तो मलका का जरसा आप ध्यान करिए तो मलका आपको इधर भारत की इस्ट वाले हिस्से में साउथ इस्ट में जाएंगे तो आपको मिलेगे के इंद महासागर से चीन सागर को जोड़ती है, a option, map देखिए बार-बार, एटलस साथ में रखा गरिये, कील लहर कील दो सागरों को जोड़ती है, कील लहर कील लहर उत्तरी सागर और वाल्टिक सागर को जोडती है, उत्री सागर और बाल्टिक सागर को, बिल्कुल factual प्रश्ट, सू नहर जोडती है किसको, सू नहर जो है सूपूरियर और धुरान को जोडती है D option इसका बिल्कुल correct है उत्री अमरिका की पाँच महान जीलों में एक सूपूरियर और हिरोन, ये दो जीले है तो सू नहर इनी को जोडने का काम करती है, बाकी सूपूरियर लेक के, जो सूपूरियर लेक है सूपूरियर लेक के बारे में बताईए सूपूरियर जील कौन-कौन सी है तो सूपूरियर जील के बारे में आपको कुछ फैक्ट तयार करने चाहिए सबसे बड़ी आलवर जील अगर पुरे बिस्तों में पूछी जाए तो सुपीरियल जील ही है ठीक है? जो ये पांच लेक है कनाडा और सभी तराज अमेरिका में ये फैली हुई है बास्मज में आ रही है और इनमें से कौन सी एक है जो बताइए केवल एक राज में है ये मतलब केवल एक डेस में है बाकी तो दोनों में है सुपीरियर जील जो है ये कनाडा और सभी तराज अमेरिका में है जान रहे हैं? ऐसे जो अन्मी लेक्स हैं उनके बारे में भी आप थोड़ा बहुत पढ़िए उनको पढ़ना चाहिए आपको अब जैसे आप से पूछ ले आए दुनिया की सबसे गहरी जील तो बैकाल जील आप जानगे मीठे पानी की जील है ये भी पढ़ लीजे सबसे बड़ी मीठे पानी की जील आपकी कौन सी है तो सबसे बड़ी मीठे पानी की जील आपसे जब पूछी जाए तो सुपीरियर जील तो ये भी आप जानिए अगर बिस्ट की सबसे बड़ी जील पूछ ली जाए तो कैस्पियन सागर को आप याद रखिए सबसे बड़ी नमकीन जील पूछ लिजा नमकीन तम जो है मिर्त सागर को याद रखिए भारत की सबसे बड़ी जील सामर जील है ये याद रखिए चलिए आगे बढ़ते हैं पनामा नहर जोडती है पनामा नहर किसे-किसे जोडने का काम करती है तो पनामा नहर जोडती है प्रसांद महासागर और अंद महासागर को B option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा स्वयज नहर किमको जोडने का कारे करती है स्वयज नहर के बारे में हमने community post में एक पूरा detail डाला था उसको देख लीजेगा बनाएंगे चरपांग दस post नीचे जाएगे मिल जाएगा तो स्वयज नहर जिनको जोडती है टेलिग्राम को जोइन करिए वहाँ पर भी मैं सब share करता रहता हूँ काम की चीज़े फालतू का material नहीं तो स्वयज नहर जो है ये लाल सागर और भूमद सागर को जोडती है लाल सागर और भूमद सागर को सिनाई प्रादीप में ये बनाई गई थी कृतिम नहर है 164 किलो मीटर नंबी है 300 मीटर चौड़ी है भूमदि सागर और लाल सागर को जोड़ने का काम ये करती है 1879 इसमी में इसको जहाजों के लिए खोला गया था अगला जो प्रश्ण है बताइए निम्डिकित में से कौन सुमेलित नहीं है ग्रैंड कुली कोलंबिया, होबर टैनेसी, नुरेक बक्त और कबोरा बासा, जांबेजी, या कहोरा बासा होबर बांद जो है, ये बॉल्डर बांद के नाम से भी इसको हम जानते हैं और ये एरिजोना प्रांद जो है, वहाँ पर निवादा एरिजोना के सीमा पर इस दित है और ये खिस नदी पर है यहाँ पर हुवर दे रहा है टेनेसी लेकिन ये जो बांध है इसकी रिवर का नाम क्या है ये भी आपको जानना है ना तो ये है कोलो रेडो अगर कोलो रेडो याद होगा तभी आप ये प्रश्न कर ही पाएंगे तो B option इसका ये गलत दिया हुआ है Grand Cully, Columbia सही है Nurek, ये भक्त सही है Kaurbura Basa, ये जांबेजी रिवर ये भी सही दिया है Aswan Band कहां परिष्थे थे तो जो Aswan Dam है ये नील नदी पर है किस पर है? नील नदी पर और नील नदी जैसे हमने बताया तो आप जान जाएंगे कि ये मिस्र में है B option इसका विल्कुल correct है करीबा बांध किस नदी पर निर्मित है? तो करीबा बांध आपका जांबेजी नदी पर निर्मित है जांबेजी नदी, B option इसका विल्कुल correct हो जाएब विस्ट किस सबसे बड़े मानो निर्मित बांधों में से एक माना जाता है जांबेजी नदी पर जांबिया और जिंबाम्बे की सीमा पर करीबा डैम इस्थित है Great Barrier Reef आश्टेलिया के निकट एक क्या है? प्रवाल भित्ती है बिरकुर सरल सा प्रश्न है ये आश्टेलिया जब आप देखेंगे तो आश्टेलिया में जब आप इस्थ की ओर यहाँ पर जाएंगे यहाँ पर Great Barrier Reef आपको मिलेगा है ना? और यह बिस्ट की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ती है प्रवाल रोधिका प्रवाल भित्ती और Queensland और New South Wales के उत्तरपूर में यह इस्तित है प्रसांत महासागर यहाँ पर यह एरिया है उसका 1600 किलोमीटर लंबी है बहुत जादा हो गया 1600 किलोमीटर लंबी है यह प्रवाल भित्ती 9 डिग्री दच्छिन से 22 डिग्री दच्छिन अच्छांसों के मद इविस्त्रित है तो इतना नहीं लेकिन इतना आप जितना मैंने बताया वो याद रखिएगा यहाँ से प्रश्ण और भी बन सकते हैं बास्तमझ में आगे यहाँ से जो प्रश्ण है वो और भी बन सकते हैं प्रश्ण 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 सिटील कहां पर अवस्थित है एक बार ये प्रश्ट पूछा गया था ऐसे कभी-कभी कुछ लैंडमार्क्स कहीं कुछ-कुछ अस्थान होते हैं उनको पूछ लिया जाता है तो ये PCS का प्रश्ण है दच्छन अफ्रीका में ये इस्थित है और ये पस इतना ध्यान रखिये दच्छन अफ्रीका में इस्थित है डी ऑप्सन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा निम् लिष्ट उचाई वाली भी देख लीजी उचाई वाले अस्थानों पर बसे हुए सा है तो लासा तिब्बत में 3650 मीटर की उचाई पर नहीं आद है तो आप ये याद करिए ये अस्थान है कहां गेस करेंगे आ जाएगा घवराना नहीं है प्रश्णों को देखे अगर घ आप प्रेक्टिस करीए जिन लोगों ने टेस्ट रीज की है क्वेस्टन डारेक्ट आने के लिए टेस्ट रीज नहीं होती है लोग गलत इसका लगाने लगते हैं लेकिन आपको लाव इसका बहुत जादा मिलता है बास सुन्या गए उत्तर से दक्षिण की और जाते हुए दिये गए पाकिस्तानी नगरों का सही अनक्रम ये भी आपको ध्यान में रखना है पेसावर पेसावर के बाद में इसलामाबाद गुज्रावाला मुल्तान ये वर्ड जोगरफी में ऐसे पूछ लिया गया पेरु की राजधानी लीमा है अब यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि लिष्ट उठाइए कैपिटल वाली एक दो बार उसको देख लीजे पहली बार आप नहीं देख रहे होंगे कभी ना कभी तो आपने पढ़ाई होगा बच्पन में जीके में पढ़ते हैं बच्चिन उत्तर कोरिया और दच्छन कोरिया की अंतराष्टिय सीमा किस से धारित होती है तो 38 डिगरी जो समाना उत्तरी अच्छांस है इससे क्या होती है उत्तरी कोरिया और दच्छनी कोरिया की अंतर राष्टिय सीमा निर्धारित होती है अब ऐसे और भी आपसे पूछा जाता है अंतर राष्टिय सीमा पर आपसे और भी पूछा जाता है कि किस से किस से निर्धारित होती है तो वो भी आप तयार कर लीजे जैसे आपसे पूछ लिया जाए कि डूरंड रेखा तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सीमा पर यह इस्तित है ऐसे आपसे पूछ लिया जाए मैक मोहन तो मैक मोहन भारत और चीन के बीच में इस्तित है आपसे पूछ लिया जाए रेड क्लिप भारत और पाकिस्तान की बीच में है आपसे पूछ लिया जाए अगर मैगिनाट तो ये फ्रांस दौरा फ्रांस और जर्मनी की बीच में ये पाई जाती है 24. सवानांतर अगर आपसे पूछी जाए तो भारत और पाकिस्तान की बीच कच्च का जो छेत्र है वहाँ पर ये मिलती है अगर आपसे जैसे ये 38. पूछी गई है उत्तर और दच्चनी वियतनाम के बीच में है 38. आपने पढ़ा ही है आपसे 49. पूछ लिया जाए तो उत्तरी अमेरिका और कनाड़ा के बीच में है नोट करते चलिए इसको Siege Pride पूछ लिया जाए तो जर्मनी और फ्रांस के बीच में ये भी है Siege Pride भी आपसे Henderberg पूछ लिया जाए तो ये जर्मनी और Poland के बीच में है पढ़ा ऐसे जाता है बहाना एक होना चाहिए और उसके पीछे बहुत सारे फैक्ट पढ़ डालिए निमिकित में से कौन एक भू आबद देश नहीं है लैंड लॉक कंट्री नहीं है नहीं पूछा जा रहा है जो भू आबद देश नहीं है उसको आपको पैचानना है तो भू आबद देश कौन सा नहीं है बताइए तो इसमें इरान जो है इरान भुवाबद देश नहीं है, फारस की खाड़ी से इसके सीमा मिलती है, ओमान की खाड़ी, अरब सागर, उससे सीमा इसकी मिल जाती है, D option इसका correct है, अफगानिस्तान, किर्गिस्तान, ताजकिस्तान, ये सब भुवाबद है, लैंड लॉक है, यहनी कि उनसा कहीं उसकी वैसे, जली सीमा नहीं मिलती है, बन्द है चारो तरब महथीट के बीच में, निम्निक्री देशों में कौन मध्द अमरिका में इस्तित नहीं है, मध्द अमरिका की इस्तिती मैंने बताए दीना, उत्तर नॉर्थ अमरिका, इधर यहां پर, साउथ अमरिका बीच के जो पनामा, सियरा लियोन, हॉंडरस, ग्वाटेमाला, कौन सा मध्य अमरिकी देश नहीं है, तो जो यहाँ पर सियरा लियोन दिया है, यह अफ्रिकी देश है, भी आप्सिन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बलकि और यह जो पनामा, हॉंडरस, ग्वाटेमाला दिये हैं, यह सब क्या है? मध्य अमरिका में है, संसार का सबसे बड़ा देस कौन सा है, अगर यह पूछ लिया जाए, सबसे बड़ा देस, बड़ा जनसंख्या की आधार पर आगर आपसे पूछा जाए, तो आप क्या करेंगे? चीन को टिक करेंगे, लेकिन वैसे बड़ा जब कनाडा तैयार करिए इसको और कनाडा के बाद में आता है यूएस से अब यहाँ पे क्योंकि रूस और कनाडा नहीं दिये तो यूएस से आप टिक करेंगे डी आप्सन इसका करेक्ट हो जाएगा अगर जनसंख्या के अधार पर पूछा जाता है तो चीन यहाँ पर दिया है इस तरीके से पांस अस्तान याद रखिए अंद महादीब विस्टु की छत हजारो जीलों का देश और मोतियों का दीब विस्टु की छत देखे रिपीट हो रहा है अंद महादीब जो है यह आफ्रिका में है को कहा जाता है है नहीं कहा जाता है विस्टु की छत पामीर हमन correct हो जाएगा सूर्योदय का देश नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है तो सूर्योदय का देश सबसे east में आप जाएए word map आप open करिए तो सबसे east में जब आप जाएंगे तो आपको मिलेगा जापान अपने देश को यह लोग सूर्योदय का देश निपान कहके पुकारते हैं इसको निपन कहते हैं अगला जो प्रस्ट है टर्की का कौन सा सागर पश्चिन का द्वार कहलाता है और यह सागर है Istanbul, c option इसका बिलकुल करेक्ट हो जाएगा इस्तांबूल प्रादीपी छेतर में इस तर्की का सहर है और यह जो है यह मर्मरा सागर, गॉल्डन हार्न, वास्पोरस यह जलिये छेतरों से घिरा हुआ है और इसको पश्चिन का द्वार कहा जाता है निम्रिकित में से कौन पक् जंगल, पक्षी पाया जाते हैं, आप देखेंगे तो उष्कडवन यह पुरा भुमद रेखिये छेतर और यह सब पुरा आपको व्यापक तौर पर सम्मिल जाएगा, घने जंगल पाया जाते हैं, अमेजान के जंगल पाया जाते हैं, मद रातरी का सूर्य दिखाई देता है कहां पर मद्रात्री का सूर जो है उत्री धुरू पर दिखाए देता है दच्छनी धुरू पर नहीं उत्री गुलार्द में आपको मिलेगा आर्कटिक बृत्र के उत्तर और दच्छनी गुलार्द में आर्कटिक बृत्र के दच्छन तो इन बृत्तों और धुरूं के बी जाए तो ये नार्वे को कहा जाता है मदरात के सूरिका देश कहा जाता है अगला जो प्रशन है सूची यहां पर सुमिनित करना है बुस्मेन बद्दू पिग्मी और मसाई जनजातियों से यह प्रशन है एक कोई पकड़िये और देखे मिलाके अगर आपको एक भी पता है त जरूरत नहीं है आगे सेट करने की जरूरत नहीं है कभी-कभी ऐसा होता है कि एक के मिलाने से नहीं होता है तो आप दूसरा भी मिला लीजिए बद्दू जो है सौधी अरविया में पाया जाते हैं यह लिश्ट आप डिवाइस कर लेंगे 40-50 जनजातियां पढ़ लेंगे तो आपके कोई भी प्रश्ट में कभी गलत नहीं होगे उसमें से पूछी पान-दस नहीं है जो वही रिपीट करके दस पूछी जाती है पिग्मी जो है वो कहा पाया जाते हैं कांगों में पाया जाते हैं वन मिला दीजिए और मसाई जब आब फोर पे होई जाएंगे तो दो तीन एक चार इसका सही उत्तर हो जाएगा निम्दिकित में से कौन सा प्रदेश लैप्स जन्जात के लिए प्रसिद्ध है ये भी तो सकंडिनेविया ही छेत्र में आपको लैप्स जन्जाती मिलेगी बी आप्सन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सामी जन्जाती लकाteen अब इनको कहा जाता है नार्बे श्रुडं फिटलाइट जो पुरा एरिया है वहाँ पर इनुड़ी लोग नहीं पाये जाते कहां पर नहीं पाये जाते तो इनुड़ी लोग अब देखिए आपको यहां हो सकता है आपको वैसे ना पता हो रटा ना हो अलास्का में पाय जाते हैं इनुट, आपको Greenland में मिल जाएंगे, इनुट, कनाड़ा में आपको इनुट मिल जाएंगे, Sweden थोड़ा सा आप, जिब South में जाएंगे, North Pole से थोड़ा South में बढ़ाएंगे, तम भी लेंगे, तो D option इसका बिलकुल correct हो जाएगा, यहाँ पर यह नहीं पाय Congo Basin निग्रिटो सही है, अब इसके इंडिनेविया में नार्डिक दिया है, यह भी सही है, Congo Basin, sorry, Congo Basin में जो निग्रिटो दिया है, यह गलत है, Congo Basin में पिगली पाय जाते हैं, अभी हमने देखा था न, तो यह गलत है, यह भी option इसका, बिल्गुल correct हो जाएगा, तो जब आप पढ़िये, तो इस तरीके से पढ़िये, ऐसे प्रस पूछे जाते हैं, इसका मतलब क्या है कराने का, यही है, कि आप alert हो जाएगे, लाष्ट में 5-7 घंटे दे देंगे न, आपने subject पे, जैसे जिनका जोगरफी, खास करकि जिनका optional है, उनके लिए मैं बोल रहा हूं, तो आपका सब तयार हो जाएगा, रिवाइच हो जाएगा, निम्रिकित में से कौन घुमककर नहीं है, पिगमी, कजाक, मसाई, लैप्स, कौन घुमककर नहीं है, कौन सा नहीं है, इसमें, तो इसमें जैसे जो कजाक हैं, मसाई हैं, कजाक और मसाई के बारे में तो खतम हुआ तो अलग चलाएं इसमें लैप्स भी ऐसे ही होते हैं लेकिन जो पिग्मी हैं पिग्मी सिकारी होते हैं पिग्मी का मुख की काम है सिकार करना ये होते हैं सिकारी ये होते हैं संग्राहक ये संग्राहन करते हैं चीजों का, संग्राहक होते हैं, सिकारी होते हैं, तो ए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, ये घुमकर नहीं है, किस प्रजाद के सदस्यों की संख्या सरवाधिक है, निग्रोइट, मंगोलाइट, अस्ट्रिलाइट, काके CIE, किस की संख्या सबसे ज़्यादा है, तो ये काके CIE, D-Option इसका बिलकूल करेक्ट हो जाएगा, और ब्रिहत प्रजाद की रूप में इसको माना जाता है, विस्तुमें सरवाधिक जिन संख्या इनकी है, प्रित्वी के तलपर प्रथम पक्षी प्रादुरुभाओ कब हुआ माना जाता है, कब हुआ था प्रादुरुभाओ प्रित्वी तलपर, तो 15 करोर वर्स पूर भी ये माना जाता है, कि प्रित्वी तलपर पक्षी का प्रथम प्रादुरुभाओ हुआ था, बहुत पुराने हैं पक्षी, रितु प्रवास सब किस के लिए उपियोग होता है, अभी मैंने आपको बताया न, कि मानों और उनके पस, एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर जाएं, घाटिम चले जाएं, परबत पर फिर चले जाएं, फिर वहां से चेंज करके, जैसे से मौसमी परिवर्तन हो, वैसे चेंज होते रहें, तो उसी को रितु प्रवास कहा जाता है, और मौसम के हिसाब से जैसे से उनको खाना मिलता है, और बनस्पतिया जैसे होती है, वो चेंज होते रहते हैं, अपने को बदलते रहते हैं, आपको बताना चाहता हूँ कि UPPCS, RO-E RO का जो एक्जाम आने वाला है, उसके लिए best program अगर आप testries को जोईन करना चाहते हैं, challenge है मेरा, किसी testries से आप तुलना कर लिजे, bilingual testries हमारी है, किसी भी बड़ी छोटी coaching से आप तुलना कर लिजे, और उसको अगर आप practice के तोर पर देखना चाहते हैं, अच्छे से करना च इसमें किसमें तमिल भासा एक प्रमुख भासा है, तमिल भासा तो तमिल भासा प्रमुख भासा है कहां पर, यह सिंगापुर में, सिंगापुर में तमिल भासा प्रमुख भासा है, यहां के लोग है वहां पर, खेतर भी इस तरीके का, जहां पर लोग जाएंगे तो वहां से पूछा जाता है कि बिस उमें जो सबसे ज़्यादा spoken language है उनने हिंदी का अस्थान आप से पूछा जाता है पूरे बिस उमें तो सबसे ज़्यादा तो मंदारीन हो जाएगा चीनी हो जाएगा second पर कौन आता है तो second पे Spanish हो जाएगा, इसका second अस्थान है, अगर third पे पूछा जाएगा, इसका अस्थान है, चौथे पे आपकी Hindi आती है, और आज Hindi दिवस भी है, 14 सितंबर को Hindi दिवस मनाया जाता है, तो चौथे पे हिंदी आती है, तो चौथा अस्थान है, बास समझ में आ रही है, इसका चौथा अस्थान है, इसको ध्यान में रखियेगा, तो हिंदी का भी अस्थान, और हिंदी के बाद में आपकी Bengali आ जाती है, इसका Bengali का पाच्वा अस्थान हो जाता है, फित, ब्राजील में विसाल कहवा, बागानों को क्या कहा जाता है, ये प्रशनाप से अगर पूछ कोरेक्ट हैkiem और कोई भी सर्प होगा तो इसको निर्मा कहते हैं ऐसे एक बागान होता था दा तो गारणों को वहां पे कहवा उत्पादत कि meget ता था तो गाहा जाने लगा और अपर दिल क्षेंग काल से यहां पर घ्याती होती है चीनी का उत्पादन यहां पर, चीनी का उत्पादन भी होता है, निम्रिकित में से कहवा का तो होता है, चीनी का भी होता है, किसे बिस्तु का चीनी का कटोरा कहा जाता है, बहुत सरन प्रशने जीके का, क्यूबा को कहा जाता है, बी ऑप्सन इसका बिल्कुल करेक्ट है, और क्यूबा के बारे में आपको बता हूँ यहां चुकंदर से चीनी खुब जादा मात्रा में बनाई जाती है चीनी केवल सकर से जो बनती है वो केवल गन्ने से नहीं बनती है और यहां पर भी चुकंदर से बनती है गन्ने से भी बनती है यहां पर इस समय अगर आप से पूछ पर व्यक्ति पर परशन यहां पर मिल्क का कितना उपलब्दित है तो इंडिया में आप देखेंगे तो 200 आप कह सकते हैं आल इंडिया में 25 ग्राम 241 ग्राम यह दो डेटा मिलते हैं और सबसे ज़्यादा आगर वैसे ही स्टेट में देखेंगे तो आंदर प्रदेश में तो पर कैपिटा आवेवेलिटी आप मिल्क के बारे में अगर बात करें तो भारत में कितनी हैं यह आपको या मैं आपको यहाँ फिर से बता रहा हूं फिर से इसको नोट करिए अठारा उन्नीस का जो डेटा आया उसमें 394 ग्राम पर वेखती है यह वैवेलिटी है पर परसन यह है और इसमें सीर्स अस्थान पर जो है वो सीर्स अस्थान आपका हो जाएगा मैं वह भी आंदर प्रद यह एक लिटर से उपर आप समझेज़ें पूछा जा सकता है आपसे और विस्व में सवाधिक दूद का उत्पादन भारत में विटी कल्चर किसे कहते हैं विटी कल्चर बहुत बढ़ यह प्रश्ण है पीटी कल्चर किसे कहा जाता है पीटी कल्चर जो विटी कल्चर है व आपका हमेशा के लिए तयार हो जाएगा, आगे PCS की एक्जाम्स भी आ रहे हैं, ROYRO की एक्जाम्स आ रहे हैं, तो वो सब आपके तयार हो जाएगे, तो अंगूर का उत्पादन, B option इसका बिल्कुल correct है, निम्ने देशों में किस एक में पहली बार, उच्च उपज किस में बीज बिक्सित किये गये थे, तो ये बीज बिक्सित किये गये थे, मैक्सिको में, हाई-इल्ड जो बीज थे, वो यही पर बिक्सित किये गये थे, C option इसका correct है, अमरिका की कुर्सी बाग्यानिक्ट है, Norman Borlaug, वैग्यानिक ते हो अमेरिका के, लेकिन मैक्सिको में इसनों ने काम किया था, निम्लिकित में से कौन सा एक चाय में नहीं पाया जाता, अब ये साइंस में भी पूछा जाता है प्रशन, इसमें थीन, कैफीन और तेलीन, इसमें नसा लाते हैं चाय का, तलब लगती है चाय की, लगता बस पी ही लो, लेकिन मार्फीन इसमें नहीं पाया जाता, ये तो थोड़ा और उच्छे दर्जे वाला हुए, अलफा, अलफा क्या होती है, तो एक प्रकार की ये घास होती है, ए आप्सन इसका विलकुल करेक्ट है, अलफा, अलफा, एक घास है, और अगर परिवार आपसे पूछा जा, तो मटर परिवार की ये होती है, किस परिवार की? मटर, इसकी फाइमली जो होती है, वो मटर फाइमली की होती है, अगला जो प्रशन है, निम्रिकित कत्मों पर विचार करे, अस्थानांतर सील किर्सी को बुस एंड फैलो किर्सी के नाम से भी जाना जाता है जो सिप्टिंग कल्टिवेचर होती है सिप्टिंग कल्टिवेचर जो होती है तो उसको बुस एंड फैलो के नाम से भी जाना जाता है और दूसरा है इसका आंद्रप्रदेश की छेत्रों में इसको दीपा कहा जाता है, ये दो इस्टेट्मेंट है, तो दूसरा तो यहाँ पर गलत हो जाएगा, क्योंकि आंद्रप्रदेश की छेत्र में इसको दीपा नहीं कहा जाता है, पूडू कहा जाता है, दीपा कहा जाता है, च्छतीस गड़ तो यह दूसरा गलत हो जाएगा पहला सही हो जाएगा अब यहां पर एक चीज और आप देखिए यहां पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इसकी पूरी लिश्ट आप पर यह जैसे आप कुमारी आप से पूछ लिया जाए तो केरल के पच्चमी घाट में जारा पूछ जाता है आप जूम पूछ लिया जाए तो फुर्वोत्तर राज्यों में आपको यह मिलेगा ठीक है ना और वर्ता जहां पर है वहां पर इन्होंने यंगलों को साप किया जलाया और केती करने लगे और वर्ता सवाप्त हुई इन्होंने बंद कर दिया अलग जगे पूछ सबसे बड़ा उत्पादक कहां सबसे ज्यादा होता है कि सुगर केंब का उत्पादन कहां सबसे ज्यादा होता है और यहीं पर件事情 होता है लेकिन सेकेंड अस्थान पर आपका अपना भारत आता है ठीक है ना? तो सेकेंड अस्थान पर भारत का भी याद रखिएगा फिर थर्ड पर European Union आता है फिर चाइना आता है ये अस्थान भी है निकित में से कौन सा एक डेस गेहू तथा चावल दोनों का संसार में सबसे बड़ा उत्पादक है गेहू का भी सबसे बड़ा उत्पादक और चावल का भी सबसे बड़ा उत्पादक तो ये चीन है चीन जो है गेहू और चावल दोनों के मामने बाकी कोई आकड़े अगर चेंज होंगे तो याद करिएगा उसको तयार करेंगे आप लोग फूटलूज उद्योग का एक उदारण है फूटलूज उद्योग का मतलब होता है जिसमें परिवहन या संसादनों से कोई प्रभाव नहीं पड़ता कीमत पर उनके कोई प्रभाव नहीं पड़ता जैसे साफ्टवेर उद्योग है, चाहे जहां बैटके आप बनाईए, साफ्टवेर बेच दीजिए, बाजार इसको कोई रोड पे लगाके तो आपको बेचना नहीं है, ऑनलाइन सारा कुछ हो जाएगा, तो ये साफ्टवेर उद्योग, निकित में से कौन सुमेलित नहीं है उसाका, याकोहामा, पिट्सवर्ग, हुस्टन, उसाका वस्तरोध्योग, सही है, याकोहामा, पोप मिर्मार, सही है, पिट्सवर्ग, लो इस बात, सही है, हुस्टन, आटो मोबाइल के लिए जाना जाता है, ये गलत है, क्योंकि ये तेल और प्राकृतिक गायस के लिए ज जो मिसाभी रेंज है यह याद रखिएगा संयुत राज अमरिका में जो सुपेरियर जेल का छेत्र है वही पर law as के लिए जानी जाती है मिसाभी law as के लिए जानी जाती है बकी uranium के लिए जैसे कनाडा जाना जाता है uranium उतपादन में पोर्ट रेडियम कनाड़ा में इस्तित है, पोर्ट रेडियम, वो उसके लिए जाना जाता है, अब यूरेनियम का जो उत्पादन है, यूरेनियम प्रोडेक्शन कहा सबसे ज़्यादा होता है, पूरे बिस्ट में, अगर प्रोडेक्शन की बात की जाए, तो सबसे आपको धिहान रखना है कि इसके आकड़े कई बार बड़ा confusion हो जाता है तो जितना भी तयार रहें उसे साब से कजाकिस्तान जो है वो सबसे ज़्यादा production करता है कजाकिस्तान में सबसे ज़्यादा production होता है फिर कनाडा में होता है नाइजर का भी नाम इसमें आया था अभी चर्चा में था इसलिए मेरे मुझे निकला लेकिन कजाकिस्तान में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है कजाकिस्तान के बाद में कनाडा में प्रोडक्शन होता है और कनाडा के बाद में आश्टेलिया में प्रोडक्शन होता है फिर नामी भिया का स्थान आता है इस तर से उरेनियम के सरवादिक भंडार कहां पाया जाते हैं तो अस्टेलिया में भंडार अगर डिपोजीशन आपसे पूछा जाए कि उरेनियम का डिपोजिट कहां पर सबसे जादा है तो यूरेनियम डिपोजिट भी ध्यान रखिएगा मैंने आपको प्रश नहीं था लेकिन ब कुल्गार्डी आश्टेलिया की जिस परांत में इस्तित हैं वह कौन सा परांत है तो यह वेस्टन आश्टेलिया में इस्तित हैं कहां पर? Western Australia में, D option इसका correct है चुक्किक माटा, चिली निन्न में से किस खनीश के लिए प्रसिद्ध है, तो चुक्किक माटा ताबा के लिए प्रसिद्ध है, A option इसका बिल्कुल correct है ताबा के लिए रूर वेसिन अगर आपसे पूच लिया जाए और चुक्किक माटा यह है कहाँ, चिली में रूर वेसिन, यह जर्वनी का अध्योगिक छेत्र है और रूर वेसिन जो है यह रूर जो है जर्वनी में एक प्रवाहित वने नदी है, उसी के वेसिन के नाम से यह जाना जाता है, अध्योगिक छेत्र है कोईला खनन यहाँ पर होता है, कोईला की खदाने यहाँ पर पाई जाती थी, तो धीर धीरे कोईले का ममला खतम हो रहा है, पत्थर के कोईले के भंडार कौन से देश में, संसार में अग्रणी है, तो यह चीन में, B option इसका विल्कुल correct है, चीन जहाँ जहाँ पर यह सब रखता है, USA के बाद में, second USA, USA, और third जो है, वो इंडिया, इंडिया करस्थान आ जाता है, कोईला, कच्चा, तेलुम, प्राकृतिक, गैस, इनको क्या कहा जाता है, तो यह जिवास में इधन है, fossil fuels इनको कहा जाता है, D option इसका विल्कुल correct हो जाएगा, ठीक है, अगला जो प्रश्न है, तो यह जिवास में इधन है, fossil fuels कहा जाता है, और इस पर निर्भरता आप करने की बहुत तेजी से आवा सिकता है, और electric वहिकल और इन सब चीजों को बढ़ावा दिया जाना जो सुरू हुआ है, यह आजकल की जरूरत है, यह तो समस्या हो जाएगे, D option इसका बिलकुल correct है, ग्वादर पत्तन अवस्तित है, कहां पर, तो ग्वादर पत्तन आपका, पाकिस्तान में इस्तित है, पाकिस्तान का एक बंदरगा है, सामरिक दिर्ष्टे से बहुत ज़्यादा important है, इस करण से यह चर्चा में बना रहता है, निम्लिकित में से कौन हारवर कहुंता है, और यह जो है, यह अभी बरतमान में देखा जाएगा, तो the port आप संगाई को माना जाता है, यह biggest, biggest port माना जाता है, लेकिन जब यह जो प्रश्ण है, इसमें नहीं दिया हुआ है, लिश्ट जो यह वाले प्रश्ण यह दिया, लंदन, कोलंबो, न्युवार्क, तो संगाई, फिर सिंगापुर का अस्थान अब इसमें आता है, अब यह प्रश्ण जैसे पहले है, आप ओल्ड एर पेपर देखेंगे, तो आपने अगर इसको किया नहीं, तो अब यहाँ पर संगाई हो जाएगा, यहाँ पर राटरडम था, लेकिन अब आप याद कर लीजे, सिंगापुर का है, और तीसरे अपर आप याद कर लीजे, चाइना में निंगो जाउसन परता है, चीन का है, चाइना में निंगो जाउसन परता है, और पहला भी चाइना, संगाई, भी चाइना का ही है, लेकिन इसमें से राटरडम हो जाएगा, तो पुराना प्रशन आपको दिखा रहा हूँ, तब भी कहा अलर्ट रहना है, यह मैं बताने के कोशिस कर रहा हूँ, Canadian Pacific Railway किन दो इस्टेस्नों के बीच चलती है, बहुत important प्रशन है, Canadian Pacific Railway Montreal और Vancouver के बीच में चलती है, B option इसका correct है, Montreal और Vancouver के बीच में, अगला जो प्रशन है, न अगला जो प्रशन है, सबसे अधिक डागघर किस देश में है, सबसे जादा डागघर, तो बिच में सरवाधिक डागघर, लगबग डेर लाग से जादा डागघरों की संख्या है, अगर आप सर्च करेंगे, कि डागघर कितने हैं, कितने post office हैं, post office इंडिया में कितने हैं, तो ये संख्या लगबग आप मान के चलिए, एक लाग 55,000 से उपर आपको मिलेगी, 1. 1.55,000 और इस से जादा डागघर कहीं नहीं है, ये भारत में है, एक अप्टेट्ट में पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, हमारी जब टेस्टरीज आप लेंगे, उसके व्याक्षा में सब दिया रहता है, आईएस प्रेप अकेडमी आप डाउनलोड कीजिए, और वहां स कहां परिष्टेत है, जितने भी इंपोर्टेंट संगठा ने उसके मुख्याले भी याद रखा करिये, खास करके जिनका भारत सदस्य है, तो सार्क का जो मुख्याले है, ये काटवांडू में है, और काटवांडू है नेपाल में, सार्क की अस्थापना कभ हुई थी, इस का आठवां सदस्य बना था, साथ सदस्यों का संग पहले था, तो और फिर आठवां सदस्य में जुड़ा था, सभी तराज अमेरिका का उपग्रे परचेपड केंदर कहां परिस्तित है, तो ये कैप के अनेरिवल में है, इंपोर्टेंट है, और जरा भारत का बताईए, भ भुगोल में नौनियतवाद के सिद्धान का प्रिटबादन किसने किया था, कभी-कभी थौट के क्वेस्टन भी आपसे पूछ लिया जाते हैं, तो ये गृपिट टेलर वहोदे ने, बी आप्सन इसका करेक्ट है, उन्होंने इसका प्रिटबादन किया था, वैग्यानिक और चिछला समुद्र भी वहाँ होना चाहिए, तो वहाँ पर मस्त पादन के मस्त शेतर पाया जाते हैं, पेड की आयू का पता कैसे लगाया जाता है, तो आप उसको काटिए, और उसके धड़प में बलयों की संख्या देखिए, उसकी गर्णा कीजिए, और उसी के आधार पर वग्यानिक बिधी से, इसको ज्याद कर लीजे, बर्मुडा तिर्वुच कहां पर वस्तित है, छोटे-छोटे ये प्रश्न है, सब प्रश्न आप जानते हैं, कहां-कहां बस ध्यान रखना है, पस्चमी उत्री अट्लांटिक शेतर में आप जाएंगे, तो बर्मुडा प्रट्रिको, ये सब उस चेत वहाँ पर देखेंगे, तो त्रिकोडिये इस्तिये बनाते हैं, और इसमें क्रिश्टोपर कोलंबस ने सबसे पहले इसके बारे में बताया था, और इसमें माना जाता है कि कई बार आट्रेक्शन भी पाया जाता है, कि चीजों को खीच लेता है अपनी तरफ, तो पश्चिम उत्री अट्लांटिक महासागर में इसकी इस्तिती है, ये option इसका correct है, निम्रिकित में से असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए, यहाँ पर अस्थानिये पवन और देश, वेरासेन, पेरु, दच्छनी बेश्टर, आश्टेलिया, आश्टेलिया में, न्यू साउथ वेल्स में, आश्ट्रिया में नहीं, आश्ट्रेलिया में, देखिए कैसे इसको पूछा गया, आश्ट्रिया और आश्ट्रेलिया में confused किया गया, बाकी ये सब सही है, अब आप अस्थानी पवनों की list उठाईए, वीडियो भी हमारे आश्ट्र है, या सीथ और सुस्क है, या वरफीली है, कैसी है, तो ये गर्म और सुस्क है, गर्म है और सुस्क है, हाट है और ड्राई है, ये option इसका बिल्कुल correct है, कलिपोनिया में चलती है, निम्डिकित में से कौन सा जोरा सही सुमिलित नहीं है, पवन और देश, योमा जापान, नाम से ही लग रहा है सही है, सामुन दच्छेड अफरिका, सामुन जो है, सामुन इराक और इरान में चलती है, ये गलत है, टेंपोरल मद्द अमरिका और सिबू, सिबून जो है अरब में, तो B-Option इसका बिलकूल करेक्ट हो जाएगा, आप जब प्रशन करिए, त उसको अंसर निकाले की कोशिस करिए, डारेक्ट नहीं आता है, तब भी अंसर निकलेगा, अस्थानिये पाउलों के संबद में निम्रिकित में से कौन सा कथन सकते नहीं है, अस्थानिये जो पवन होती है, ये बहुत, जीसे तापमान और वायदाप के अस्थानिये अंतर चलती हैं सही हैं, बहुत बड़े छेतर को प्रभाववव डालती हैं, अस्थानी जब लगा हुआ है, तो अस्थानी का मतलब है कि छोटा छेतर, इसमाल एरिया है, तो दूसरा गलत है, यही उत्तर हो जाएगा, छोब मंडल की निचली पर उतों तक सीमित रहती हैं, सही है, और आस्थानी चेतर के तापमान पर प्रभावव डालती हैं, ठंडी जाएगी तो वहाँ पे घर्म को सांथ करेगी, और गर्मी आएगी तो ठंडी खतम करेगी, घर्मी का प्रभाव डालेगी, भी ऑप्सन इसका करेक्ट हो जाएगा, किसी बायों में संकेतक प्रजाति के क्या तात्पर हैं, तो जो प्रयावणी प्रिवरतन के लिए बहुत क्या हो, बहुत ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हैं, संवेदन सील हो, उनको संकेतक प्रजाति कहा जाता है, जरा साभी कुछ प्रिवरतन हो, तो संकेत दिखने लगे, तो जो प्रयावणी प्रिवरतन के लिए बहुत ज़्यादा सम्वेदन सील हो, सेंसिटिव हो, इसका सेंसिटिविटी जिसमें हो, उन्ही को संकेतक प्रजाती, इंडिकेटर, इस्पसीज उनको कहा जाता है, प्रजाती अगर परिष्टिक तंत्र में कोई हान होती है, तो यह चिताओं नहीं देने लगती है, जल प्रदूसर्ण होगा, वहाँ प्रदूसर्ण होगा, कुछ भी परिवर्तन होगा, वाटर बाड़ी में, या वहाँ किम्रदा में, तो यह बताने लगेगी, कुछ इसमें परिवर्तन आने लगेगा, तो समझ जाईएए, किसी समधाय में, वर्स भर उपस्तित, पौधों की कुल संख्या की गरणा, क्या कहलाती है, तो पूरी जो गरणा करते हैं, उसको species composition, या जात ही रचना कहते हैं, क्या कहते हैं, वरक भर पौदों की कुल संख्या की जो गड़ना है उसको जाती रचना कहते है इन्वारमेंट को भी मैंने इसमें साम्ण कर लिया है जोगरफी में जयमेंडल के अंतरगद साम्ण किया जाता है जैविक गटक को या जैविक संगटक को तो दोनों आर्गेनिक और ये बायोटिक यहां पर बायोटिक ज़्यादा सही है जैविक की जगह पे इसको बायोटिक करिये बायोटिक तो बायोटिक और बायोटिक दोनों को इसमें समिल किया जाता है बास्वन में आई तो C option इसका बिलकुल correct हो जाएगा पृतवी का जो समस्त जीवित जियू और उनके आसबास का प्रियावरण है और आपस में जो परिकृरिक होती है जव्यमेंडल की इससे रशना होती है और इसमें जाय विक संगटक भी होते है जाय प्राश्राइश्ट सतथ विकास समेलन ड्रियो प्लस टॉन्टि का आयोजन क कहां किया गया था और यह किया गया था रियोडी जनेरियो वे तो यह जाएगा 2012 में ठीक है रियो प्लस टॉंटी का रेचरभ गूप समेलन जो हुआ था तो कोप सुपिट का आयोजन कहां हुआ था अभी कौन सा कोप हुआ यह आपको जानना है करेंट अफेर में इसको हम पढ़ते हैं लेकिन जो पहला कोप हुआ था प्रतिभी सम्मेलन को पाइस्तिक अस्वाशन से बचाने के लिए Rio de Janeiro में 3 जून से 14 जून 1992 के बीच में स्थापित किया गया मतलब यह सरी आयोजित किया गया और पहला कोप जो हुआ था वो 1995 में हुआ था और यह जर्मनी में पढ़ता है बर्लिन वहाँ पर हुआ था 1995 में टेडिस्नल जो क्वेस्चन है पुराने जो सरण प्रशन है उनको गलत मत करिये पास हो जाएंगे निम्लिकित में से कौन सी इस ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं उत्वन करती है कौन सी गयस है तो ये अब इसमें और करेंगे जो यह सब करेंगी था पानवे जो प्रशन है अगला जो प्रशन है बस खतम होने वाला है इतना बोलना आप लोगों का पूरा देखना ये कोई छोटी बात नहीं है करते हैं 50 कभी एक क्लास आएगी अब समार्थ हो जाएगा कल उसको हम कर लेंगे और इस गयस का प्रियोग निविखित में से किसमें होता है प्रणोधक प्रसीतक प्लास्टिक का निर्मार तो जो रिप्रेजेंट है प्रसीतक जो आप वातानुकूलिक चलाते हैं इस ही चलात प्रियोग होता है तो केवल प्रसीतक आप लोग मार देते हैं इसमें ठीक कभी-कभी तो D option इसका बिल्कूल correct होगा, B नहीं होगा ये ध्यान रखना और आज का इस एपिसोड का इस सेसन का और आज की इस क्लास का अंतिम प्रशन है अमने वर्सा का कारण मुखिता कौन सी अमने वर्सा जो होती है और द्योगिक देशों में ये बहुत बड़ी समस्या है, सल्फर डायक्साइड और नाइट्रस आक्साइड ये दोनों आप जानते होंगे इसमें है, लेकिन नाइट्रिक आक्साइड भी इसमें पाया जाता है, जिवास्म इंधन के जलने से ये नि और इसी तरीके से स्रीगरेश जैसे हुआ था, अब इतिसरी समाप्त हो रहा है, आपको बहुत-बहुत सुपकरना है, कोई भी एक्जान देने जा रहे हैं, इसको आप रिवाइज करके जाएए, और अगर आपको अच्छा लगे और लगे कि किसी के लिए ये उपयोगी है तो उसको पहुचाईए जरूर, और पसंद आया है, तभी इसको लाइक करिए, कोई भी अगर गलती मुझसे हुई है, तो उसको आप लोग कमेंट कर दीजे, कोशित की जाती है, कभी-कभी स्रोत भी गरवड हो जाते हैं, कभी-कभी दिमाग नहीं उतना ध्यान दे पाता, तो थाइंक्यू, थाइंक्यू सो मच इस सेशन को अटेंट करने के लिए, और आगसे ही अपना प्यार बनाए रखें, नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हम जल्द ही आपके लिए और नए-ने कारिकरम लाने वाले हैं, और आप लोगों को सजिश्ट करना न भूलें अगर आपको अच्छा लगता है, All the very best!